हेलो दोस्तों, welcome to the Tiptop Classes. मैं विनय सिंह आपका अपने चैनल Tiptop Classes में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो सेशन है वो मैं सिक्स टू एट क्लास जो आपका सेकंड पेपर में एसएसटी पूछा जाता है, ठीक है, आपका जो एसएसटी आता है उस क्लास के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो एसएसटी के 1200 क्वेश्चन हैं, जो 1200 क्वेश्चन हम आपको पार्ट टू पार्ट में प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इसके पहले कुछ आपके practice set हो गए थे, ठीक है, उन क्वेश्चंस को आप देख लीजिएगा जो प्रीवियस ईयर को आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको यहाँ पे डिस्कस किया जा रहा है। तो आज भी हम जो है लेके आए हैं आपके अपने क्लासेस में 25 क्वेश्चन, ठीक है, आज भी हम 25 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो में। तो 25 क्वेश्चंस में देखना है कि आपका कितना सही होता है, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके सही निकलते हैं उनको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और उसके अलावा जितने भी नए यूज़र्स हैं जिन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से जुड़े नहीं हैं, तो उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल से जुड़ जाइए और वीडियो को जो देख रहे हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो दोस्तों आइए आज हम अपना सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, जरथुस्त्र के अनुयायी निम्न में से किसके पूर्वज माने जाते हैं? ठीक है, तो पहला आपका ऑप्शन है दोस्तों ईसाइयों के, यहूदियों के, तुर्कियों के और पारसियों के। तो यहाँ पे जरथुस्त्र के अनुयायी की बात हो रही है, तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा इसके अनुयायी जो है पारसियों को पूर्वजों को माना जाता है। फिर दोस्तों नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा किस साम्राज्य की स्थापना की गई? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा कौन से साम्राज्य की स्थापना की गई थी? आपके ऑप्शन है मगध, अवध, अंग, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा आपका मगध। मगध आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों आगे हम देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन आपका है, चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में सम्मिलित थे। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में सम्मिलित थे। आपके ऑप्शन हैं कांधार, गुजरात, कश्मीर, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में सम्मिलित थे वो आपके तीनों सम्मिलित थे, इसलिए यहाँ पे जो आपका ऑप्शन हो जाएगा वो दोस्तों आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? सबसे प्रसिद्ध शासक के बारे में आपको यहाँ पे बताना है। आपका ऑप्शन है बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो सबसे प्रसिद्ध आपके शासक हुए मौर्य वंश के वो अशोक थे। अशोक महान जो है सबसे प्रसिद्ध शासक थे। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं।
यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि कनिष्क शासन का राजा था, कनिष्क शासन का राजा था, मौर्य शासन का, गांधार शासन का, कुषाण शासन का और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे कनिष्क की बात हो रही है दोस्तों, तो कनिष्क, कनिष्क जो है आपका कुषाण शासन का था, जो राजा था वो कुषाण शासन का राजा था। दोस्तों इसके आगे हम फिर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है दोस्तों, हैदराबाद राज्य की स्थापना किसने की? हैदराबाद राज्य की स्थापना किसने की? तो आपके दोस्तों ऑप्शन यहाँ पे हैं कुली कुतुब शाह, आसफ शाह, मुर्शिद कुली खां और नवाब इब्राहिम। नवाब इब्राहिम। तो आपका जो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा वो हो जाएगा आसफ शाह। आसफ शाह आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर है मुर्शिद कुली खां कहाँ का शासक था? मुर्शिद कुली खां कहाँ का शासक था? तो मुर्शिद कुली खां दो, दोस्तों गुजरात, गोलकुंडा, कश्मीर, बंगाल। तो आपका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे जो होगा वो हो जाएगा बंगाल। वो जो है बंगाल का शासक था। फिर कह रहा है शहादत खां अब अवध का सूबेदार नियुक्त, कब जो है अवध का सूबेदार नियुक्त हुआ? तो यहाँ पे जो है आपके दिए गए हैं, हम डिस्कस करेंगे अभी। तो आपका जो ऑप्शन है वो है 1721 ईस्वी। 1721 ईस्वी के बाद नेक्स्ट है आपका 1722 ईस्वी। उसके बाद सी ऑप्शन आपका है दोस्तों 1723 ईस्वी। 1723 ईस्वी के बाद आपका डी ऑप्शन है 1712 ईस्वी। तो यहाँ पे दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? शहादत खां जो है अवध का सूबेदार 1722 ईस्वी में बना। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खालसा पंथ की स्थापना किसने की? खालसा पंथ की स्थापना किसने की? आपके ऑप्शन है गुरु तेग बहादुर ने, गुरु नानक देव ने, गुरु गोविंद सिंह ने, गुरु अंगद देव ने। तो जो राइट आंसर दोस्तों है खालसा पंथ की स्थापना के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो खालसा पंथ की जो स्थापना की थी वो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। फिर नेक्स्ट आपका फाइव क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। फाइव क्वेश्चन आपका दोस्तों क्या कह रहा है? फाइव क्वेश्चन कह रहा है आपका गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु कब हुई? तो गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु 1709 ईस्वी, 1711 ईस्वी, 1718 ईस्वी और 1708 ईस्वी। तो दोस्तों जो यहाँ पे राइट आंसर है गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बारे में कह रहा है, तो गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु जो है 1708 ईस्वी में हुई थी। फिर दोस्तों आगे चलते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे जो स्क्रीन पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दल खालसा में कौन सी सिख सेनाएं सम्मिलित थीं? आपके ऑप्शन है जत्थों, मिसाल, ए तथा बी दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर है दल खालसा की बात कर रहा है, तो दल खालसा में जो सिख सेनाएं थी वो जत्थों और मिसलों की थी। फिर कह रहा है मराठा राज्य की स्थापना किसने की? सेकंड आपका है मराठा राज्य की स्थापना किसने की? आपके ऑप्शन है दोस्तों स्क्रीन पे, आप ऑप्शन देख सकते हैं, शिवाजी ने, शेरशाह सूरी ने, कुतुबुद्दीन ने, बाजीराव ने। तो बहुत ही आपका इजी क्वेश्चन है, आप लगभग सबको पता होगा मराठा राज्य की जो स्थापना थी वो शिवाजी ने की थी। फिर आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है दोस्तों, संस्कृत संस्कृति के वह सभी पक्ष जो मानव की अगली पीढ़ी को उनके पूर्वजों द्वारा हस्तांतरित किए जाते हैं क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन दोस्तों क्या है? संस्कृति चलन, सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक विरासत के बाद नेक्स्ट आपका ऑप्शन है हस्तांतरण और उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा वो जो है आपका बी ऑप्शन, बी ऑप्शन आपका सांस्कृतिक विरासत आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर कह रहा है भारतीय संस्कृति का स्वरूप है, भारतीय संस्कृति का स्वरूप है, आपका ऑप्शन है पृथकता, एकल धर्म प्रभावी, धर्मनिरपेक्षता, धर्मविहीनता। तो जो आपका इसका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? आपका धर्मनिरपेक्षता जो है भारतीय संस्कृति का स्वरूप है। धर्मनिरपेक्षता किसका स्वरूप है? तो भारतीय संस्कृति का स्वरूप जो है धर्मनिरपेक्षता है। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारतीय संस्कृति है अध्यात्मवादी, सापेक्षवादी, भौतिकवादी, ए तथा सी दोनों। तो जो दोस्तों इसका ऑप्शन है ये सही जो है आपका क्या होगा? ए तथा सी दोनों, अध्यात्मवादी और भौतिकवादी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे हम बात, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है स्क्रीन पे, वराहमिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता, वराहमिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता का संबंध है। पहला ऑप्शन है आपका नक्षत्र विज्ञान से, वनस्पति विज्ञान से, रसायन तथा चिकित्सा विज्ञान से, वैदिक विज्ञान से। तो वराहमिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता का जो संबंध था वह दोस्तों नक्षत्र विज्ञान से था। नक्षत्र विज्ञान से जो है वराहमिहिर की बृहत संहिता का संबंध था। फिर दोस्तों आर्यभट्टीय ग्रंथ किसका है? आर्यों द्वारा रचित ग्रंथ है, ब्रह्मगुप्त है, आर्यभट्ट है और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आर्यभट्टीय जो ग्रंथ है वो दोस्तों किसका ग्रंथ है? तो आर्यभट्ट का है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों कह रहा है, शून्य के आविष्कारक निम्न में से कौन है? शून्य के आपके आविष्कारक निम्न में से कौन है? तो आपके ऑप्शन है आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, वराहमिहिर, ए तथा बी दोनों। तो दोस्तों जो आपके शून्य के आपके जो आविष्कारक हैं वो कौन हैं? तो ब्रह्मगुप्त जो है शून्य के आपके आविष्कारक हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजगणित की खोज किसने की? तो बीजगणित की जो खोज थी वो दोस्तों श्रीधराचार्य आपका ऑप्शन है, ब्रह्मगुप्त, ए तथा बी दोनों, आर्यभट्ट। तो बीजगणित की जो खोज की थी वो दोस्तों जो है आर्यभट्ट ने की थी। आर्यभट्ट ने बीजगणित की खोज की थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चरक संहिता तथा सुश्रुत संहिता ग्रंथों का जो है विषय है, ग्रंथों का विषय है। आपके ऑप्शन है औषध विज्ञान, गणितीय तथा ज्यामितीय, भू तथा कृषि विज्ञान, रसायन विज्ञान। तो दोस्तों चरक संहिता, सुश्रुत संहिता ग्रंथों का जो विषय था वो क्या था? औषध विज्ञान आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों आगे बढ़, पहला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पे है आपका, शेख अब्दुल्ला तथा शेख अजीज उल्ला संबंध था। शेख जो है आपका अब्दुल्ला तथा शेख अजीज उल्ला में क्या संबंध था, ये आपको जो है यहाँ पे बताना है। तो कुरान की शिक्षा से, वेदों तथा ग्रंथों के अनुवाद से, प्राकृतिक विज्ञान से, तार्किक विज्ञान से। तो शेख अब्दुल्ला तथा शेख अजीज उल्ला में तार्किक विज्ञान से संबंध था। फिर कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, लीलावती ग्रंथ किस विषय से संबंधित है? तो लीलावती जो आपका ग्रंथ है शल्य चिकित्सा से, जीव विज्ञान से, गणित, औषध विज्ञान। तो आपका जो है राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? गणित से हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गणित विषय के क्षेत्र में सुप्रसिद्ध ग्रंथ गणित सार किसकी रचना है? सुप्रसिद्ध ग्रंथ जो है गणित सार किसकी रचना है? आर्यभट्ट, गणेश देव, लीलाधर या श्रीधर की। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा? गणित विषय के सुप्रसिद्ध गणित सार की जो रचना है वो किसकी है? वो श्रीधर की है। फिर नेक्स्ट है, भास्कराचार्य का निम्न में से कौन सा ग्रंथ है? तो भास्कराचार्य का निम्न में से कौन सा ग्रंथ है? बुद्ध विलासिनी, नीलकंठ, लीलावती और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? लीलावती जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आज का हमारे सेशन का लास्ट क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं।
फिर कह रहा है अताउल्लाह रसीदी ने बीजगणित का अनुवाद किसके शासन में किया? अताउल्लाह रसीदी की बात हो रही है और अताउल्लाह रसीदी किस से संबंधित हैं आपके, ये देख लेते हैं। आपका अकबर, शाहजहां, आदिल शाह द्वितीय और अकबर द्वितीय। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, आपका शाहजहां हो जाएगा। शाहजहां से अताउल्लाह रसीदी जो है बीजगणित का अनुवाद किसके शासनकाल में किया, तो शासन जो है काल उस समय शाहजहां का था, शाहजहां के शासनकाल में इन्होंने बीजगणित का अनुवाद किया। तो दोस्तों आज के सेशन में कितने क्वेश्चन आपके ट्वेंटी क्वेश्चन में से आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, ये आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में कितने आपके क्वेश्चन सही हुए हैं आप बताएंगे। और आज का सेशन कैसा लगा, कौन-कौन सी क्लासेस आपके लिए अवेलेबल करा दी जाएं, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप हमको बताएंगे। उसके अलावा जो है वीडियो को शेयर मत करना भूलिए, जितने भी नए यूज़र्स हैं वीडियो को के को शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, तब तक दोस्तों नमस्कार।